साथियों, कोविड काल में ही हमने अनुभव किया कि Digital India ने हमारे काम को कितना सरल बना दिया है। आज तो हम देखते हैं कि कोई पहाड़ों से, कोई गांवों में बने होम स्टे से अपना काम कर रहा है। कल्पना कीजिए, ये डिजिटल कनेक्ट नहीं होता तो कोरोना काल में क्या स्थिति होती। कुछ लोग Digital India के प्रयासों को सिर्फ गरीब से जोड़कर देखते हैं, लेकिन इस अभियान ने मध्यम वर्ग और युवाओं की जिंदगी भी बदल दी है। और हमारे ये जो आजकल ये जो मिलेनियल्स हैं, अगर आज ये सारा दुनिया न होती, Technology न होती, तो उनका क्या हाल होता। बिना सस्ते स्मार्टफोन, सस्ते इंटरनेट और सस्ते डेटा के उनके डेली रूटीन में जमीन आसमान का अंतर होता। इसलिए मैं कहता हूं, Digital India यानी सबको अवसर, सबको सुविधा, सबकी भागीदारी। Digital India यानी सरकारी तंत्र तक हर किसी की पहुंच। Digital India यानी पारदर्शी, भेदभाव रहित व्यवस्था और भ्रष्टाचार पर चोट। Digital India यानी समय, श्रम और धन की बचत। Digital India यानी तेजी से लाभ, पूरा लाभ। Digital India यानी मिनिमम गवर्नमेंट, मैक्सिमम गवर्नेंस।